स्वागत है आपका हमारे चैनल KHANDWAL CLASSES में। तो बच्चों आज हम देख रहे हैं क्लास सेवन्थ लिविंग साइंस का चैप्टर नंबर थर्टीन है, Reproduction in Plants. तो बच्चों आज हम इस वीडियो में, जैसा कि आपको पता ही है, क्वेश्चन आंसर डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपकी जो सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड सारे वीडियोज आपको मिलते रहें। इस चैनल के माध्यम से हमने लिविंग साइंस क्लास सिक्स और सेवन्थ को दोनों को कवर किया है और लर्नवेल साइंस को भी कवर किया है। आपकी सेवन्थ क्लास का जो चैप्टर नंबर वन से लेके चैप्टर नंबर ये थर्टीन है, यहाँ तक हमने सारे चैप्टर्स एक्सप्लेन किए हैं और इन सभी चैप्टर्स के क्वेश्चन आंसर भी आपको प्रोवाइड करवाए हैं। अगर आपने वो सारे वीडियोस नहीं देखे हैं या फिर आपको जो भी चैप्टर देखना है उसके लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप उन सभी चैप्टर्स को वॉच कर सकते हो या फिर उनके क्वेश्चन आंसर कर सकते हो। और इस चैप्टर का एक्सप्लेनिंग वीडियो भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक में मिल जाएगा। तो चलो इस चैप्टर को यानी कि इसके क्वेश्चन आंसर को हम स्टार्ट करते हैं। तो आपके जो फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन है वो आपके M C, M C Qs type के क्वेश्चन है, जिनमें आप देख सकते हो। पहला क्वेश्चन है, in which in plant sexual reproduction occurs in which of the following, यानी कि सेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन है वो इनमें से किन से होता है। तो मैंने आपको बताया था कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन फ्लावर में होता है, ठीक है, क्योंकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए मेल और फीमेल दोनों ही रिप्रोडक्टिव पार्ट की रिक्वायरमेंट होती है और ये दोनों रिक्वायर जो रिप्रोडक्टिव पार्ट हैं वो हमारे फ्लावर में होते हैं। तो आपके ये जो रिप्रोडक्शन है आपके फ्लावर में ही कंप्लीट होता है, sexual reproduction. Question number second है, <clears throat> which of the following method of the reproduction is sexual, इनमें से कौन सा मेथड सेक्सुअल है। तो देखो इनमें से कोई सा भी मेथड सेक्सुअल नहीं है क्योंकि ये सभी एसेक्सुअल मेथड्स हैं। यीस्ट रिप्रोड्यूस बाय, यानी यीस्ट का जो रिप्रोडक्शन होता है वो इनमें से किस मेथड के द्वारा होता है, तो उसका राइट आंसर है बडिंग, यानी कि यीस्ट में बडिंग प्रोसेस होती है। जब हमने इस चैप्टर को एक्सप्लेन किया था तो हमने आपको हर चीज़ अच्छे से क्लियर की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, चैप्टर थर्टीन, आप वहाँ से वॉच कर सकते हो। बाकी और चैप्टर्स चैप्टर नंबर वन से लेकर थर्टीन सारे वीडियोज का लिंक भी मैंने नीचे दे रखा है, तो आप जाके वॉच कर सकते हो।
क्वेश्चन नंबर जो फोर है, zygote is related to which method of the reproduction. ठीक है, तो जाइगोट का फॉर्मेशन तैयार होता है आपके सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में। ठीक है, अब कैसे होता है, क्या होता है, ये सब कुछ मैंने एक्सप्लेनिंग वीडियो में समझा रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव है, which of these is male reproductive organ in the plants. ठीक है, तो आपका स्टेमन है मेल रिप्रोडक्टिव, ठीक है, पिस्टल आपका फीमेल होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which of the following contains egg cells in plants. Plants में एग सेल्स जो होते हैं वो ओव्यूल में होते हैं। ठीक है, ओव्यूल जो कि ओवेरी के अंदर होता है। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है, which of the these develops into the seeds, यानी कि इनमें से कौन सीड्स के रूप में डेवलप होता है, तो ओव्यूल ही, ऑब्वियसली ओव्यूल ही किसके सीड्स के रूप में डेवलप होता है। अगला एट्थ क्वेश्चन है, a plant was found that have seeds with hooks by which method of the most likely to be disperse. ठीक है, तो अगर सीड्स में हुक्स होते हैं, ठीक है, तो वो एनिमल के द्वारा डिस्प्रेस किए जाते हैं। ठीक है, जेंथियम इसका एक अच्छा एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन है, which of the following is disperse by water, यानी इनमें से कौन वाटर के द्वारा डिस्प्रेस होता है, तो लोटस। ठीक है, ये वाटर के द्वारा डिस्प्रेस होता है। Which of the following is incomplete flower, incomplete flower इनमें से क्या है, तो पपाया एक इनकम्प्लीट फ्लावर है। ठीक है, अब कंप्लीट फ्लावर इनकम्प्लीट फ्लावर होता क्या है, ये मैंने आपको वीडियो में एक्सप्लेनिंग वीडियो में अच्छे से समझाया है। जिन फ्लावर्स में चारों होल्स होते हैं, यानी कि दोनों रिप्रोडक्टिव पार्ट्स होते हैं, वो आपका कंप्लीट फ्लावर होता है, और जिसमें ये नहीं होता है, यानी कि इसमें एक ही रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है या फिर उसे हम इनकम्प्लीट कहते हैं। वेरी शॉर्ट टाइप के नेक्स्ट क्वेश्चन भी है आपके, तो देखते हैं the methods of reproductive that involve only one parent, तो जिसमें एक, एक ही पेरेंट होता है वो आपके एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, और जिसमें दोनों पेरेंट्स होते हैं तो वो आपके सेक्सुअल होता है। <clears throat> Mosses and ferns reproduce by, है ना, मॉसेस और फर्न्स जो होते हैं आपके स्पोर फॉर्मेशन के द्वारा रिप्रोड्यूस होते हैं। स्पाइरोगायरा वो आपके फ्रेगमेंटेशन से रिप्रोड्यूस होता है। ठीक है, तो स्पोर फॉर्मेशन और फ्रेगमेंटेशन ये दोनों ही रिप्रोडक्शन के मेथड्स हैं। नेक्स्ट है पटाटो रिप्रोड्यूस फ्रॉम सीड्स, तो नेवर, फॉल्स है ये, पटाटो सीड्स से रिप्रोड्यूस नहीं होता है, बर्ड से होता है। अगला है the process of growing new plants using artificially method is called, तो आर्टिफिशियल मेथड से अगर हम प्लांट्स को ग्रो करते हैं तो वो हमारा आर्टिफिशियली प्रोपोगेशन होता है। अगला क्वेश्चन है what is the process of fusion of male cell and egg cells, तो वो आपका फर्टिलाइजेशन होता है।
नेक्स्ट सेवन्थ क्वेश्चन है, the fusion product of male and male cell और एग सेल्स इन नोन एज, तो उसको जायगोट बनते हैं, यानी कि जो आपका फर्टिलाइजेशन प्रोसेस होता है उससे जायगोट का फॉर्मेशन तैयार होता है, ठीक है। Complete flower have both male and female organs, तो ये अभी मैंने जस्ट ऊपर आपको एक्सप्लेन किया था, ट्रू है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, name one seed that is dispersed by, dispersed by, ठीक है। तो देखो विंड के द्वारा आपके कॉटन सीड डिस्प्रेस होता है और explosion of fruit pea seeds, ठीक है। अगला लास्ट क्वेश्चन है आपका टेन वाला, a seed can not starting germinating in the absence of water, ठीक है। तो बिल्कुल सही है, यानी कि पानी के बिना कोई भी सीड्स जर्मिनेट नहीं हो सकता है। आगे कुछ शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन आंसर है तो वो हम करते हैं। पहला क्वेश्चन है आपका, what is reproduction, why is reproduction important, reproduction क्यों इंपॉर्टेंट है, तो इसका आंसर देखते हैं। तो देखो, reproduction is the process of producing young ones of their own kind, यानी कि हमारे जैसे यंग वंस यानी कि संतति या संतान को पैदा करना ही रिप्रोडक्शन होता है। और it is important because life continuous form of generation to generation, यानी कि हमारी जो लाइफ है उसको वन जनरेशन से अनदर जनरेशन में हमें ट्रांसफ़र करना होता है, ठीक है, इसलिए रिप्रोडक्शन का ज़रूरी होता है। आगे क्वेश्चन नंबर टू हम देख रहे हैं, name one reproductive and one vegetative part of plant, ठीक है, एक रिप्रोडक्टिव और एक वेजिटेटिव पार्ट ऑफ प्लांट का नाम हमें यहाँ पर बताना है, ठीक है। तो इसका आंसर हम देखते हैं। जैसे रिप्रोडक्टिव पार्ट तो अब मैंने आपको बताया था आपका फ्लावर होता है जिसमें कि आपका रिप्रोडक्शन होता है सेक्सुअल, और वेजिटेटिव पार्ट के प्लांट कहते हैं हम तो स्टेम से दोबारा वेजिटेशन हो जाता है। अगला क्वेश्चन है थर्ड वाला, how does yeast reproduce, yeast का रिप्रोड्यूस कैसे होता है, मतलब यीस्ट है ना, ऊपर हमने एक शॉर्ट टाइप में पढ़ा था कि यीस्ट का जो रिप्रोडक्शन, रिप्रोडक्शन होता है वो बडिंग मेथड से होता है, ठीक है, ओके। अब बडिंग मेथड क्या होता है वो समझ लो। देखो, yeast reproduce by budding. In yeast a small amount of cytoplasm accumulated at the one end of the cell, यानी कि जो सेल होती है उसके वन एंड पे एक स्मॉल अमाउंट का साइटोप्लाज्म एक्यूमुलेटेड हो जाता है एंड वो आगे जाके वर्ड्स की फॉर्म में बन जाता है, ठीक है, वर्ड बन जाता है एक तरह से। And the nucleus divide into two, और जो हमारा यीस्ट का न्यूक्लियस होता है, यीस्ट का, वो दो न्यूक्लियस में डिवाइड हो जाता है, ठीक है। One of them enters the bud, और एक न्यूक्लियस जो होता है जो वो बड बनती है, ठीक है, उसमें एंटर हो जाता है। That time the bud grows and gets detach from the parent, और धीरे धीरे बड क्या होती है, बड़ी होती है और वो अपने पेरेंट सेल से डिटैच हो जाती है। डिटैच का मतलब है अलग हो जाती है, और फिर वो अलग से एक नई सेल या फिर नया प्लांट बन जाता है, ठीक है। तो इसमें ऐसा होता है, देखो मैं समझा रहा हूँ आपको। मान लीजिए आपकी ये एक यीस्ट सेल है, ठीक है, यहाँ से एक फॉर्मेशन तैयार होता है बड का। मान लीजिए ये बड निकल रही है, ठीक है। इसमें क्या है कि एक ही न्यूक्लियस होता है, लेकिन फिर वो एक न्यूक्लियस से दो न्यूक्लियस बन जाते हैं, और ये वाला जो न्यूक्लियस होता है वो फाइनली इसके अंदर आ जाता है, ठीक है। अब ये धीरे धीरे बड़ा होता रहता है, जैसे इतना बड़ा हो गया, इतना बड़ा हो गया, जो भी हो गया। मान लीजिए जब भी ये पूरी तरह ग्रो हो जाता है, एडल्ट हो जाता है ये, तो फिर यहाँ से ये क्या हो जाता है, एक मिनट इरेजर कहाँ है, यहाँ से ये क्या हो जाता है, अलग हो जाता है। कहाँ से, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से बिल्कुल अलग हो जाता है, और ये एक नया क्या बन जाता है आपका, जो यीस्ट बन जाता है, इधर से एक नया यीस्ट बन जाता है, ठीक है। तो ये ऐसा कुछ बडिंग प्रोसेस होती है। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर फोर है, which plant reproduce by spore formation. Spore formation के द्वारा कौन सा प्लांट जो है रिप्रोड्यूस किया जाता है, ठीक है। तो स्पायरीगोरा हमने अभी थोड़ी देर पढ़ा है, मॉसेस है, फंस है, ये जो होते हैं और मोल्ड्स है, ये सभी स्पोर फॉर्मेशन के द्वारा रिप्रोड्यूस किए जाते हैं, ठीक है, और इनको फेवरेबल कंडीशन में ही ये ग्रो हो सकते हैं। अगला फिफ्थ क्वेश्चन है, how is sexual reproduction different from the asexual. तो देखो सेक्सुअल में क्या होता है, दो पेरेंट्स होते हैं, कितने, दो पेरेंट्स होते हैं, एक मेल होता है और एक फीमेल होता होता है, ठीक है। दोनों ही पेरेंट्स सेक्सुअल में रिक्वायरमेंट होती है, जबकि एसेक्सुअल में सिर्फ एक ही पेरेंट होता है, ओनली वन पेरेंट, ठीक है। दूसरा डिफरेंस अगर हम देखते हैं यहाँ पे, तो देखो offspring have mix of the inherited genes of the both male and female, यानी यहाँ पर जो बच्चे पैदा होते हैं या जो भी ऑफस्प्रिंग होती है उन दोनों में मेल और फीमेल दोनों के ही क्या होते हैं, जीन्स आते हैं, उनमें दोनों की कैरेक्टरिस्टिक्स या गुण आते हैं, ठीक है। बट यहाँ पर जो ऑफस्प्रिंग पैदा होती है किन में, एसेक्सुअल में, ठीक है, वो बिल्कुल अपने पेरेंट सेल पेरेंट सेल की एग्जैक्ट कॉपी होती है, ठीक है। थर्ड जो डिफरेंस है इनमें कि जो प्लांट्स होते हैं उनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है, ठीक है, उससे सीड्स का फॉर्मेशन तैयार होता है, ठीक है। और इनमें जो आपका एसेक्सुअल है, एसेक्सुअल जो होता है उसमें हमें विदाउट सीड होता है। देखो एक्चुअल जो एसेक्सुअल होता है वो क्या होता है, विदाउट सीड होता है।
अगला क्वेश्चन हम देख रहे हैं, list the different kind of asexual reproduction in the plants and the giving one example of each. ठीक है, तो देखो एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन होता है वो अलग अलग टाइप का होता है। जैसे एक तो फ्रेगमेंटेशन होता है, ठीक है, जैसे स्पाइगोरा एक एग्जांपल है जिसमें फ्रेगमेंटेशन प्रोसेस के द्वारा रिप्रोडक्शन होता है। दूसरा होता है बडिंग, अभी हमने ऊपर पढ़ा है यीस्ट में। एक होता है स्पोर फॉर्मेशन जो हमने अभी जस्ट पढ़ा है मॉस में। ठीक है, तो ये सभी एसेक्सुअल टाइप के रिप्रोडक्शन है और ये एग्जाम्पल्स है। अगला सेवन्थ क्वेश्चन है, what is the vegetative reproduction. ठीक है, तो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन एक्चुअली में होता क्या है हमें ये समझना है। तो देखो बहुत ही सिंपल आंसर है इसका, the methods of producing new plants, यानी नए प्लांट्स को प्रोड्यूस करने का मेथड्स होता है वेजिटेटिव पार्ट से होता है, यानी प्लांट के कोई भी पार्ट से, जैसे रूट है, स्टेम है, लीव्स है, ठीक है, इनसे हम एक नए ऑफस्प्रिंग को तैयार करते हैं। ठीक है, यहाँ पर सीड की ज़रूरत नहीं होती है, without the assistance of any reproductive organs, यानी कि यहाँ पर कोई भी रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। बिना रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के ही सिर्फ प्लांट के पार्ट से ही एक नई जनरेशन को हम बना सकते हैं। That is called vegetative propagation. Question number eight है, what is the artificially propagation of plants. ठीक है, and name four methods of the artificially propagation, यानी कि आर्टिफिशियल तरीके से, ठीक है, प्लांट्स का रिप्रोडक्शन करना ही आर्टिफिशियली प्रोपोगेशन होता है। और जब हम मेथड्स यहाँ पे पढ़ेंगे, बहुत सारे मेथड्स, जब मैंने आपको चैप्टर एक्सप्लेन किया था सबको अच्छे से क्लियर किया था, तो देख लो आप। देखो एक तो होता है आर्टिफिशियल जो अच्छा मेथड्स के नाम बताना है, तो मेथड्स में देखो फोर मेथड्स हम यहाँ पर देख सकते हैं। एक तो होता है ग्राफ्टिंग, एक कटिंग, एक लेयरिंग और एक टिश्यूज कल्चर। ये चार मेथड जो है हम इस आर्टिफिशियली, ठीक है, मेथड्स के अंदर पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन है कि what does the process of fertilization consist of. ठीक है, फर्टिलाइजेशन प्रोसेस में क्या क्या होता है। तो देखो फर्टिलाइजर प्रोसेस एक्चुअली में होता क्या है, मेल और फीमेल जो पार्ट होते हैं, ठीक है, प्लांट्स के, उन दोनों के द्वारा फ्यूजन होता है और उन फ्यूजन से फर्टिलाइजेशन प्रोसेस कंप्लीट होता है। ठीक है, और इससे जायगोट का फॉर्मेशन तैयार होता है। ठीक है, जायगोट का फॉर्मेशन तैयार होता है। अगला क्वेश्चन है ten, when does a seed start germinating, यानी कि कोई सीड्स है कब जर्मिनेट करना स्टार्ट हो जाता है, जब उसको प्रॉपर तरीके से मॉइस्चर और ऑक्सीजन मिलती है किसी भी सीड को तो वो जर्मिनेट हो जाता है। बिना मॉइस्चर और ऑक्सीजन के वो जर्मिनेट कभी नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। आगे हम कुछ लॉन्ग टाइप के क्वेश्चन आंसर देख रहे हैं, जिनमें पहला क्वेश्चन है discuss giving examples three different ways of vegetative reproduction. ठीक है, तीन वेज दे रखे हैं यहाँ पर, तो हमें इनको देखना है। तो देखो <clears throat> पहला है in some plants such as strawberry है एंड ग्रासेज है, ठीक है, main plant develops side shoot which have buds that grow into the new plants. यानी कि ये जो प्लांट्स होते हैं स्ट्रॉबेरी और ग्रासेज, इनमें क्या होता है, साइड शूट होता है। अब साइड शूट का मतलब तुम यहाँ पे नहीं समझ रहे, बट अगर आप इस चैप्टर का एक्सप्लेनिंग वीडियो देखते तो अच्छे से समझते, ठीक है। साइड शूट का मतलब होता है, जैसे मान लीजिए ये स्ट्रॉबेरी प्लांट है, ठीक है, और स्ट्रॉबेरी प्लांट की कोई ब्रांच है जो ऐसे इधर फैल जाती है। अगर मान लीजिए ज़मीन को टच कर रही है तो यहाँ से ही रूट निकलना स्टार्ट हो जाती है और एक नया प्लांट बन जाता है। ऐसे ही इस प्लांट की जब ब्रांच इधर आके टच होती है तो यहाँ से भी रूट बनना स्टार्ट हो जाती है और यहाँ से एक नया प्लांट बन जाता है। आप नोटिस करना, ग्रासेज में ऐसा होता है, ठीक है। तो ये आपका एक तरीका है। सेकंड पॉइंट है the leaf of the bryophyllum. Bryophyllum जो प्लांट है उसकी लीव्स में आप देख सकते हो बर्ड्स होती है और उन बर्ड्स से एक नए मतलब प्लांट का राइज स्टार्ट होता है, यानी वहाँ से एक नए प्लांट बनना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। तो ये भी एक तरीका है, ये भी एक तरीका है, ठीक है। ये दोनों ही वेजिटेटिव है। थर्ड पॉइंट देखते हैं, bulbs in onion are underground, यानी ऑनियन बल्ब्स जो अंडरग्राउंड होता है stem with thick leaves new plants are germinated also, यानी कि ऑनियन में देखा होगा आपने। आगे हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर टू लॉन्ग का, what are the advantage of the vegetative reproduction. इसके एडवांटेज क्या हैं, इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज दोनों ही होते हैं। तो हम एडवांटेज पढ़ लेते हैं इस क्वेश्चन के आंसर में और डिसएडवांटेज हम किसी और क्वेश्चन का आंसर में पढ़ लेंगे, ठीक है। तो देखो पहला एडवांटेज देखो क्या है, वेजिटेटिव का एडवांटेज क्या है। देखो पहले, it allow the plant reproduce to new plant quickly, यानी कि नए जो पौधे होते हैं यहाँ पर क्विकली ही वो क्या हो जाते हैं, रिप्रोड्यूस हो जाते हैं। अब क्विकली क्यों हो जाते हैं, क्योंकि वो सीड के दोबारा तो बनते नहीं है, जो जर्मिनेशन में टाइम लगेगा, ठीक है। वो डायरेक्टली किसी प्लांट के पार्ट से ही तो बनते हैं, इसलिए वो ऑलरेडी क्या होते हैं, बड़े होते हैं, ठीक है। तो बड़े प्लांट को बड़े होने में और ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है। अगला पॉइंट है, it produce exact replicates of the parent plant, ठीक है। एसेक्सुअल में क्या होता है, जो नया पौधा होता है वो बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी होता है अपने माता पिता की, ठीक है। तो उसमें डिजीज से लड़ने की जो ताकत है वो भी ज़्यादा होती है। थर्ड पॉइंट है, इट रिक्वायर्स लेस अटेंशन, यानी कि ऐसे प्लांट जो होते हैं जो वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन के द्वारा तैयार किए जाते हैं, इनको ध्यान रखने की बहुत कम ज़्यादा आवश्यकता होती है, ठीक है। बहुत कम आवश्यकता होती है मतलब, क्योंकि ये सीड फॉर्मेशन से तो तैयार होते नहीं है जो इनको हम बहुत ज़्यादा ध्यान रखें बच्चे की तरह, ठीक है। ये खुद ही क्या हो जाते हैं, बड़े हो जाते हैं। फोर्थ पॉइंट है, it help be develop new variety of the plants, यानी कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में नई नई वेराइटी प्लांट की बना सकते हैं क्योंकि हम इसमें काफ़ी सारे मेथड्स को इंक्लूड करते हैं। आगे थर्ड क्वेश्चन है एक्सप्लेन द फॉलोइंग चीज। एक पहला है कटिंग, लेयरिंग, ग्राफ्टिंग, ये सभी आपके आर्टिफिशियल मेथड हैं, तो पढ़ लीजिए। कटिंग क्या होता है, देखो कटिंग मैंने आपको जब चैप्टर एक्सप्लेन किया था बहुत ही अच्छे से समझा था। कटिंग में ज़्यादा कुछ है नहीं है, सिंपल सी बात है। किसी भी जो आर्टिफिशियल मेथड है ये, किसी भी जो प्लांट है उसकी ब्रांच को कट कर लेते हैं, ठीक है। अब किस प्रकार कर, करते हैं वो मैंने समझा रखा है, तो वहाँ जाकर आप देख सकते हो, ठीक है। और एक दूसरे प्लांट को भी हम, अच्छा, मतलब किसी भी प्लांट की ब्रांच है उसको कट कर लेते हैं और उसको एक मोस्ट मतलब मोस्ट सोइल में लगा देते हैं, ठीक है। तो वो एक नया प्लांट बन जाता है। सिंपल सी बात है। मान लीजिए कोई पेड़ है, ठीक है, तो पेड़ की कोई भी ब्रांच काट लो और उस ब्रांच को मिट्टी में दबा दो, ठीक है। धीरे धीरे वो जो ब्रांच है मतलब मिट्टी में एक नया पेड़ बन जाएगी, सिंपल सी बात है, ठीक है। बोंगोविला में होता है, ठीक है। कटिंग जो मेथड्स है रोज में, बोंगोविला में और शुगर कैन में होता है, ठीक है। शुगर कैन के हम किसी भी मतलब नोड पे उसको तोड़ के और दूसरी जगह लगा देते हैं तो नया शुगर कैन का पौधा तैयार हो जाता है। ऐसा ही कुछ रोज में होता है। अगला जो आर्टिफिशियल मेथड है वो लेयरिंग है। तो देखो लेयरिंग में एक्चुअली में होता क्या है, लेयरिंग में क्या होता है कि किसी भी एक, देखो किसी भी एक ब्रांच जो होती है पेड़ की, ठीक है, उसको बेंड कर देते हैं। बेंड मतलब उसको मोड़ के और उसको आधा ज़मीन में गाड़ देते हैं, ग्राउंड में उसको क्या कर देते हैं, कवर्ड कर देते हैं विद द मोस्ट सोइल, यानी कि गीली मिट्टी से, ठीक है। कुछ दिनों के बाद, ठीक है, जहाँ से आपने उसको कवर्ड किया है वहाँ से वो नया एक तरह से नई डाल या फिर नई ब्रांच जनरेट हो जाती है और रूट्स भी बन जाती है, ठीक है। फिर जाके हम उसको जो ओरिजिनल जो ब्रांच का पेड़ है उसको हम काट देते हैं, ठीक है। इसमें देखो एग्जांपल से आपके रोज, जैस्मिन, बोंगविला, ठीक है। अब इसमें कैसे होता है मैं समझाता हूँ आपको, पढ़ लेना वैसे तो तुम, और समझा मैं देता हूँ। देखो जैसे मान लीजिए कोई पेड़ है, ठीक है, ये आपके ज़मीन है, मतलब अर्थ है नीचे, ठीक है, मिट्टी है पूरी है, ठीक है। अब मान लीजिए इसकी एक ब्रांच है ये वाली, ठीक है, इस ब्रांच को हम ऐसे मोड़ के और ऐसे में गाड़ देंगे। जैसे मान लीजिए ये पूरी एक ब्रांच है बड़ी वाली, तो यहाँ से हमने मिट्टी में गाड़ दिया इसको, ठीक है। तो मिट्टी में गाड़ दिया तो यहाँ से क्या है, रूट्स स्टार्ट हो जाती है नीचे, ठीक है, और ये एक नए प्लांट के रूप में आगे बढ़ जाता है, ठीक है। और जब ये नए प्लांट के रूप में आगे बढ़ जाता है फिर हम इसको यहाँ से क्या कर देते हैं, कट कर देते हैं। कहाँ से, यहाँ से हटा देते हैं, देखो यहाँ से, ठीक है, यहाँ से कट कर देते हैं बस। फिर ये एक नया पेड़ बन जाता है। फिर इसकी ब्रांच को आगे से हम क्या कर देते हैं, फिर से वो कर देते हैं। तो ऐसे मेथड चलता है। ग्राफ्टिंग में तो हम ग्राफ्ट करते हैं, ठीक है। अब ये कैसे होता है, तो पहले आप तो यहाँ से आंसर नोट कर लो और मैंने एक्सप्लेन कर रखा है उसमें, वहाँ से आप समझ लेना। अगला क्वेश्चन देखो, what is pollination and how does it lead to be fertilization, explain with the help of a diagram. तो देखो पॉलिनेशन एक प्रोसेस होता है जिसके द्वारा पोलन ग्रेन्स को ट्रांसफ़र किया जाता है एंथर से स्टिग्मा में, ठीक है। तो देखो pollen grains from anther to stigma, ठीक है। After reaching the stigma pollen grains start to grow, यानी कि स्टिग्मा में जब पोलन ग्रेन्स पहुंच जाते हैं तो वो ग्रो करना स्टार्ट होते हैं और एक thin tube is called pollen tube grows down from the pollen grains through the pistil. The pollen tube carries in the male. इसको तुम पढ़ लो पहले तो, ठीक है, कर लो यहाँ से, मैं समझा रहा हूँ। और देखो ध्यान से कि आपका ऊपर वाला जो पार्ट होता है इसको हम बोलते हैं स्टिग्मा, और ये जो नीचे वाला पार्ट होता है इसको बोलते हैं हम ओवेरी, ठीक है। और ओवेरी के अंदर जो ये वाला पार्ट है इसको बोलते हैं ओव्यूल, और ये आपकी पोलन ट्यूब होती है, ठीक है। तो इसमें एक्चुअली में होता क्या है, देखो ध्यान से सुनो। मान लीजिए कोई एंथर है, एंथर ऐसा होता है, यहाँ पर एंथर, ये एंथर होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, फिलामेंट बोलते हैं इस वाले पार्ट को, ठीक है। इसमें कुछ पोलन ग्रेन्स होते हैं ऊपर ऐसे, ठीक है। तो इन पोलन ग्रेन्स को यहाँ से लेके और यहाँ पर ट्रांसफ़र करने का जो प्रोसेस होता है, ये स्टिग्मा होता है, तो हमें स्टिग्मा पे पोलन ग्रेन्स को लाना होता है। तो ये ट्रांसफ़र करने का जो प्रोसेस होता है इसी को हम बोलते हैं पॉलिनेशन, ठीक है। अभी पॉलिनेशन आपके दो टाइप्स होता है, एक तो आप होता है सेल्फ पॉलिनेशन, यानी कि जब ये प्रोसेस एक ही एक ही फ्लावर में होती है तो सेल्फ पॉलिनेशन, और जब ये प्रोसेस दो फ्लावर में होती है, यानी कि एक फ्लावर में अलग अलग फ्लावर्स में होती है दूर से, तो क्रॉस पॉलिनेशन होता है, ठीक है। ये पॉलिनेशन का काम कौन करता है, ठीक है, तो बहुत से हैं, जैसे वाटर है एजेंट रूप में, नहीं वाटर नहीं, वो कुछ इंसेक्ट्स वगैरह, ठीक है, इस पे आके बैठते हैं और फिर वो यहाँ से बैठ के फिर इस पे आके बैठते हैं, तो यहाँ से वो ये इन पोलन ग्रेन्स को अपने पैर में चिपका लेते हैं और यहाँ पे जाके छोड़ देते हैं, जिससे कि ये जो पोलन ग्रेन्स है इस ट्यूब के अंदर गिर जाते हैं, यहाँ पे गिर जाते हैं, देखो यहाँ पे। और यहाँ पे ऑलरेडी क्या होती है, फीमेल, फीमेल जो एग्स होते हैं वो ऑलरेडी होते हैं और वो मेल, मेल गैमेट्स के साथ में रिप्रोड्यूस हो जाते हैं और ये फर्टिलाइजेशन प्रोसेस, प्रोसेस हो जाता है, ठीक है। फिर आगे जाके ये जो इसमें सीड का फॉर्मेशन तैयार होता है और फिर सीड आगे जाके फ्रूट्स बनता है, ठीक है। तो ये ऐसे ही कंटिन्यू प्रोसेस चलता है। चलो अब अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Why is dispersal of seeds necessary, यानी सीड्स का डिस्पर्सल नेसेसरी क्यों है। Name the agent of dispersal, giving one example of each of the seeds and disperse by them. तो देखो सीड्स का डिस्पर्सन होना ज़रूरी है, अगर सीड्स जो है डिस्प्रेस नहीं होगा तो क्या होगा, ठीक है। तो देखो ध्यान से, देखो, <clears throat> dispersal of seeds is necessary so that seeds of a plant get scatter over a large area. If the seeds of plant fall at the one place they will be not get enough, ठीक है, space, water, minerals and the sunlight. ठीक है, अगर मान लीजिए एक ही पेड़ के सारे बीज एक ही जगह गिर जाते हैं तो वो एक जगह गिर के पता क्या होगा, वो उनको इनफ, इनफ क्वांटिटी में ना तो सनलाइट मिल पाएगा, ना ही इनफ क्वांटिटी में उनको फूड मिल पाएगा, ना ही इनफ क्वांटिटी में उनको वाटर मिल पाएगा, मतलब सब कुछ नहीं मिल पाएगा। तो इसलिए सीड्स का डिस्पर्सल होना ज़रूरी है। डिस्पर्सल मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर जाना ज़रूरी है ताकि वो अलग-अलग जगह जाके प्रॉपर तरीके से ग्रो कर सके, उनको हर चीज़ प्रॉपर अमाउंट में मिल सके। ठीक है, इसको हम ऐसे समझ सकते हैं, मान लीजिए एक परिवार है, उसमें दस बच्चे हो गए, ठीक है, और पेरेंट्स की हैसियत नहीं है कि उनको अच्छे से खाना खिला सके। अगर मान लीजिए वो दस बच्चे दस परिवार में अकेले अकेले होते तो वो प्रॉपर तरीके से हर चीज़ उनको मिलती। ठीक है, तो यही रीज़न है कि सीड्स का डिस्पोजल होना ज़रूरी है। ठीक है, आगे देखो, अब सीड्स का डिस्पोजल करता कौन है। ठीक है, मान लीजिए सीड्स बहुत सारे हैं, हर प्लांट में होते हैं, तो वो एक जगह से दूसरी जगह पर कैसे जाते हैं। ठीक है, उनके कुछ एजेंट्स होते हैं जो इनको एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र करता है। ठीक है, जैसे देखो एक तो विंड है, वाटर है, ठीक है, और एनिमल्स है, और एक्सप्लोरेशन ऑफ फ्रूट्स, यानी सभी एजेंट होते हैं। ठीक है, जैसे कॉटन और मेपल सीड जो होते हैं, ठीक है, वो हवा से उड़ के अपने आप ही दूर चले जाते हैं ताकि वो किसी दूर जगह पे जाके अच्छे से ग्रो हो सके। ठीक है, वाटर जैसे लोटस का जो सीड होता है उसको वाटर क्या कर देता है, डिस्प्रेस कर देता है, मतलब एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँचा देता है। ठीक है, एनिमल्स है तो एनिमल्स के द्वारा भी डिस्पर्सन होता है, जैसे जेंथियम है, ठीक है, जेंथियम का जो सीड्स होता है जिसमें कांटे कांटे होते हैं, ऐसा आपने सीड देखा होगा। ठीक है, बकरियों के, भेड़ों के, ठीक है, इन एनिमल्स के ज़्यादातर ये चिपक के जाता है। ठीक है, इसको हिंदी भाषा में गोखरू कहते हैं, गोखरू। ठीक है, तो ये एनिमल्स भी कुछ बीजों का क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंचाने का काम करते हैं, यानी कि डिस्पर्सल करते हैं। अगला है एक्सप्लोरेशन ऑफ फ्रूट्स, जैसे <clears throat> geranium and the blossom seeds, यानी कि एक्सप्लोड हो जाते हैं, एक्सप्लोरेशन मतलब फूट जाते हैं, जिससे कि एक जगह से दूसरी जगह जाके गिर जाते हैं और वहाँ पर इनका फिर से जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, आगे हम देख रहे हैं question six, what happens if a flower after fertilization, यानी कि फ्लावर में फर्टिलाइजेशन के बाद में क्या होता है। ठीक है, तो भैया क्या होगा, सीड फॉर्मेशन तैयार होगा। तो देखो after fertilization the petal, sepal और स्टेमन, ठीक है, wither away and fall off, यानी कि फर्टिलाइजेशन जब कंप्लीट हो जाता है तो आपके जो फ्लावर है उसमें से पीटल्स, सीपल्स, ठीक है, एंड स्टेमन, ये तीनों ही क्या हो जाते हैं, गिर जाते हैं। और sometimes style and stigma also fall, और कुछ दिन कुछ टाइम के बाद स्टिग्मा और स्टाइल भी फॉलोअप हो जाते हैं, ठीक है। और एक ही चीज़ रह जाती है वो है ओवेरी, यानी कि जो आपके नीचे वाला पार्ट है वही रह जाता है, ठीक है। And the ovules in the ovary contains a supply of food, और ओव्यूल्स जो होता है ओवेरी के अंदर जो ओव्यूल्स होता है उसको फूड की सप्लाई मिलती है, ठीक है। <clears throat> Which is taken by the developing zygote, और फिर वो सप्लाई लेता है और जाइगोट की फॉर्म बनाता है, मतलब आगे बढ़ता है। The zygote begins to grow by cell division, and zygote में जाइगोट एक सिंगल सेल होता है, बट ये भी आगे जाके सेल डिवीजन कर लेता है और कुछ टाइम बाद ये एक कंप्लीट एम्ब्रो बन जाता है, ठीक है। और एम्ब्रो बनने के बाद में ovules develop a hard layer, मतलब ओव्यूल जो होता है अपने अराउंड एक हार्ड लेयर डेवलप कर लेता है, जिससे कि सीड का फॉर्मेशन तैयार हो जाता है और सीड से नए यंग वंस बन जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा कुछ प्रोसेस होता है भैया फर्टिलाइजेशन के बाद में। क्वेश्चन नंबर सेवन है, explain the process of tissue culture. Tissue culture क्या होता है देखो, ठीक है। तो इस चीज़ को हम यहाँ पर पढ़ते हैं। Tissue culture is an artificial method of vegetative reproduction, और in this method a piece of tissues is cut from the growing tip of plant, यानी कि कोई प्लांट है उसके एक पॉइंट से एक टिश्यू काट लिया जाता है, मतलब and the cells are separated and kept it nutrition medium under control condition. तो हम जो टिश्यू काटते हैं उससे हम उनकी सेल्स को सेपरेट कर लेते हैं और सेपरेट करके उनको एक हम ग्लास ट्यूब में डाल देते हैं और ग्लास ट्यूब में उनको पूरा न्यूट्रिशन दिया जाता है। और the nutrition medium contains hormones, ठीक है, न्यूट्रिशन में कुछ हार्मोन्स भी दिए जाते हैं and that make the cells, जिससे कि वो सेल्स बाकी की और नई नई सेल्स बनती है एंड फॉर्म ग्रुप सेल्स, और दोबारा एक ग्रुप ऑफ सेल्स बनता है जो कि डेवलप होता है आगे जाके रूट्स में, and these are then kept in different nutrition medium, ठीक है, कंटेनिंग हार्मोन्स। फिर इनको अलग अलग हार्मोन्स के रूप में रखा जाता है। और ऐसा इसलिए करते हैं, टिश्यू कल्चर इसलिए इम्पोर्टेंट ज़्यादा होता है कि इससे क्या है, हम एक अलग से ग्लास ट्यूब में भी एक मतलब पूरा कंप्लीट पेड़ बना सकते हैं, ठीक है, विदाउट सीड्स के, ठीक है, विदाउट सीड्स के सिर्फ टिश्यूज़ को लेके, है ना, हम किसी प्लांट के किसी एक पार्ट को काट के उससे उसका टिश्यू लेते हैं और टिश्यू आपको पता है सेल से मिलके बनता है, सो ठीक है, उसमें से सेल निकाल लेते हैं और फिर उस एक सिंगल सेल को हम न्यूट्रिशन वगैरह प्रोवाइड करवाते हैं ताकि वो ग्रो हो सके, ठीक है, प्रॉपर एक प्लांट के रूप में। So this is important methods of artificial methods. तो बच्चों ये आपका चैप्टर है, कंप्लीट होता है और अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और not only subscribe but share भी करें अपने फ्रेंड्स के साथ में, ठीक है। हम आपसे यही उम्मीद करते हैं। और बाकी के सारे वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, वहाँ से जाके आप वीडियो सारे चैप्टर नंबर वन से लेके थर्टीन तक कंप्लीट लिविंग साइंस के वीडियोज़ हैं, आप जाके वॉच कर सकते हैं, उनके क्वेश्चन आंसर कर सकते हैं, उनको समझ सकते हैं। आपके लिए सारे वीडियोज़ बना के एक Playlist बना रखा है मैंने, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। चलो मिलते हैं अगले चैप्टर के वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और इस चैप्टर का वीडियो देखना है उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thanks for watching.